हाय, मैं doctor Pallavi Gupta, paediatrician, LeNest Malad, Mumbai से। आज हम डिस्कस करेंगे bottle feeding versus breast feeding. Mothers prefer करती है बॉटल फीडिंग, क्यों? क्योंकि वो लेना आसान है, बच्चे को भी देना आसान है, कन्वीनियंट है, इजी है। फिर क्यों डॉक्टर्स मना करते हैं बॉटल फीडिंग के लिए? फर्स्टली, बच्चे को निपल कन्फ्यूजन हो जाता है। न्यूबॉर्न बेबी अगर है तो उसे ये नहीं पता चलेगा कि माँ का निपल है या बॉटल का निपल है। बच्चे को लेना आसान डेफिनेटली बॉटल है। तो अगर बेबी बॉटल फीडिंग पे रहा तो वो मदर का निपल नहीं सक करना चाहेगा। सो, ऐसे बच्चे नॉर्मली बॉटल फीडिंग पे ज़्यादा जाते हैं और मदर का फीडिंग कम लेते हैं, जो बच्चे के लिए अच्छा नहीं है। सेकेंड प्रॉब्लम जो हमने देखी है कि बच्चों में गैस प्रॉब्लम हो जाती है। जब बच्चा बॉटल खींचता है तो दूध के साथ हवा भी अंदर जाने लगती है बच्चे के पेट में, तो बच्चे का पेट फूल सकता है, बच्चे का पेट फूल जाता है, उनको गैस प्रॉब्लम हो जाती है, उनको वॉमिटिंग हो सकती है, उनको पेट में दर्द हो सकता है। तो ये प्रॉब्लम्स हमने बॉटल से देखी गई है। थर्ड प्रॉब्लम जो हमने देखी है बच्चों में, इन्फेक्शन के चांसेस। बॉटल अगर रहता है तो उसका जो निप्पल का पार्ट रहता है उसमें सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन रहता है। अगर आप कितनी भी बार स्टेराइल कर लीजिए फिर भी उसमें इन्फेक्शन जाने के चांसेस रहते हैं। सो उस इन्फेक्शन के कारण बच्चे को फीवर आना, बच्चे को लूज़ मोशंस होना, उल्टियाँ होना, सर्दी खांसी होना, ये कॉमनली पाया गया है बॉटल फीडिंग पे। दूसरी प्रॉब्लम जो हमने बॉटल फीडिंग पे फेस की है कि बच्चे बॉटल छोड़ना नहीं चाहते। जो बच्चे बॉटल फीडिंग पे रहते हैं वो कुछ खाना पीना नहीं चाहते हैं, छः महीने के बाद भी वो बॉटल पे ही रहते हैं और कुछ बेबीज़ तो पाँच साल तक बॉटल फीडिंग लेते हैं। इतने लंबे अरसे तक अगर बॉटल पे रहा बच्चा तो और क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है? उस, उन, उन बच्चों में हमने देखा है कि डेंटल केरीज़ हो सकती है। डेंटल केरीज़ मतलब दांत सड़ जाना। बच्चे नॉर्मली रात के वक्त दूध पी के सोना चाहते हैं बॉटल से, उसमें अब कैविटीज़ हो जाती है। उन बच्चों में हमने देखा है कि दांतों में कालापन आ जाता है और दांत धीरे धीरे सड़ने लगते हैं। बॉटल फीडिंग वाले बच्चे कुछ खाना पीना नहीं चाहते, कुछ चबाना नहीं चाहते, क्योंकि उनको ईजी लगता है बॉटल लेना, खाने पीने में मेहनत लगती है। तो जब अगर बच्चा कुछ खाएगा नहीं, पिएगा नहीं, तो उनको फिर न्यूट्रिशन डेफिशिएंसीज होना शुरू हो जाती है, विटामिन्स की कमी होने लगती है, हीमोग्लोबिन उनका फॉल होने लगता है और उससे रिलेटेड कई प्रॉब्लम्स उनमें आने लगती है। एंड लास्टली जो है इकोनॉमिक्स। अगर आप देखेंगे बच्चा अगर माँ के दूध में है तो उसमें एक्सपेंसेस कुछ नहीं है। माँ का दूध ईजीली अवेलेबल है, फ्रीली अवेलेबल है, जो बच्चे के लिए सबसे सबसे ज़्यादा अच्छा है। और अगर बॉटल फीडिंग का इकोनॉमिक्स आप कैलकुलेट करेंगे, अगर आप बॉटल की कॉस्ट देखेंगे तो उसमें बॉटल की कॉस्ट है, बॉटल की जो एक्सपेंडिचर है, उसका स्टेरिलाइज़र है और काफ़ी एक्सपेंसेस उसमें बढ़ जाते हैं। सो डेफिनेटली माँ का दूध सबसे ज़्यादा बेस्ट है। Thank you.